नमास्कार दोस्तों मैं विखास सिंग आपका अन्वसर टाइम के यंट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं आज हम लोग देखेंगे भावा एटामिक निश्व सेंटर वर्क असिस्टेन के लिए प्रैक्टिस से पहला जो कि आपके एक्जाम के लिए काभी इंपार्टेट ह सकता है इसलिए आप लोग वीडियो के सुरू से अंतक जोड़ देखिएगा पहला क्वेश्चन है कि हल कीजिए 1 प्लस 111 प्लस 111 का जोड़ने पर हमें क्या प्राप्त होगा चले हम लोग इसको हल खटकर देख लेते हैं 111 प्लस 111 प्लस 111 प्लस 1 इसको हम लोग जोड़ है दूसरा क्वेश्चन कर रहा है कि हल कीजिए 120 प्लस 210 क्या आएगा इसका अंसर से अपने हम लोग जोड़न लेते हैं 00213 यानि आपका आएगा अंसर 330 इसलिए आपका आपसर नंबर भी सही हो जाएगा नेक्ट क्वेश्चन के तरफ हम लोग बढ़ते हैं तीसरा 12 से विभाजित करने पर प्राप्त सेस्पर क्या है चैनल लोग डिवाइट कर लेते हैं भाग कर लेते हैं तो देखे बार चंग 72 और यह आपका आपका आंसर हो जाएगा इसलिए आपका आपसर नंबर दी सही होगा चोथा क्वेश्चन क्या करा कि हल कीजिए 800 भागे क्वेश्चन मार्क बराबर 8 त्याहब क्वेश्चन मार्क का जो बैलू है हमें वो बताना है चले हम लोग हल कर लेते हैं 800 भागे question mark is equal to 8 यानि 800 बटे question mark is equal to 8 इसको तेरिया कुड़ा होगत क्या होगा question mark into 8 equal to 800 question mark is equal to क्या होगा 800 बटे 8 यानि आपका yes हो जाएगा यानि जो question mark का value आएगा वो आएगा 100 इसलिए आपको आपसर नमबर ये हम लोग बात करते हैं पांचवा question क्या कर रहा है कि हल कीजिए 101 गुड़े 10 गुड़ा करने भमें क्या मिलेगा तिया वह मैं simply 102 बहा देना है और आपका जो आणसर आएगा 10 दस इसलिए आपको आपसर नमबर ये सही हो जाएगा गुड़े 9 गुड़े 9 को करने गुड़ा करेंगे तो हमें क्या प्राप्फ होगा जलिए braking क्या से लिख लेते हैं अब हम लोग 99 को गुड़ा कर लेता है तो सिंपली एक से गुड़ा करें तो निन्याओन पे इन्टु आट नुवा बहत्तर आसी लगा साथ आट नुवा बहत्तर साथ उन्याजी क्या आएगा नव नव दू ग्यार नव एक दस साथ एक आठ यानि आपको जो आंसर आएगा आसी ओन इस आएगा इसलिए आपको आपसर नंबर डी सही हो जाएगा नेक्ट वेस्टिन के हम बात करते हैं यानि कि सातवा क्वेस्चिन की साथ वा क्वेस्चिन में करा लाएकि SIMPLY आपको घटाना है क्या घटाना है 59 दसमलों दो पांच में से आपको 88 दसमलों पांच घटाना है क्या हुआ सुनने से पांच यहां है तो 5 उत्रा बारम से पांच गया साथ यहां आठ बचा आठ बचा आठाट बचाट गया सुन नाव मसाट का एक एक एन जो आपका अंसर आया दस दस मुलब साथ पांच इसलिए आपका आपसल नमबरे सही हो जाएगा हम लोग करते हैं आठ वे क्वेस्चिन की आठवा क्वेस्चिन की क्या करा रहा है सिंपली सामय इसको साथ करना है आठ अच बचासी में से एक सो पचीस माइनास अच्छो चक पन माम फोले पहले चोल लेते हैं कि आए डिक सुपचीस टूदते है च्बच गिए रहा पांदू साथ अब हम लोग क्या करते हैं 8885 मैं से इसको घटा देते हैं घटाने पी क्या मिलेगा मैं पाच मसे एक गया चाह आठ मसे आठ गया सुन अठारह मसे नौ गया नौ और यहां बचाह साथ यानि जो आपका अंसर आया साथ नौ चीड़ो चाहर और इसलिए आपका अपसुन नंब हैं तम समापवर्थक गयाद किजिए हैं माता समापवर्थक को होता तक हो होता है जो दोनों में कापन कामन हो चलिए दोनों खर्लंखन कर लेते हैं 30, сами, 3,3 तरी आथ нрав3 27, 27, 80 800, इसलिए आप कोई इसको लेकर नहीं dedicate 13 घुड़ए एगए 20 , हम लोग कामन देखे तो यहां बात करते हैं दस्वे क्या है कि संग्या पालना फंदोर रुपएम खरिकते यादि दुकान दाने उसे 20 परसंट की छूट दी है तो पालना कांकित्पुल क्या था हम माल लाते हैं पालना काल के पमोल एक्स था और इस पे 20% छूट मला यानि एक्स गुले 20 बटा सो और इसमें हमने घाटा दिया तो हमें इसका 1500 यह मिल गा चलिए हम लोग इसको solve कर लेते हैं यानि क्या हुआ पाच एक्स माइनस एक्स बाच इसको इसको काटेंगे तो 750 यानि इसको पिर हम लोग काटेंगे तो कितना बचेगा 2, 3, 6, 2, 7, 4, 5, 75 में गुड़ा कर देंगे 375 में गुड़े 5 क्या मिलेगा 25, 25, 25, 25, 25, 27, 27, 37, 35, 35, 38, यानि आपका आंसर आएगा 1875 इसलिए आपका आपसर नमबर यह सही उचाएगा Next question की तरफ हम लोग चलते हैं एक ग्यानावा question क्या कर रहा है कि दिये गया अनुपात को इसके सरलतन रूप में प्यक्त कीजिए एक घंटा दिया है और 60 सेकेंड तो हम लोग घंटा क्या कर लते हैं सेकेंड में मना एक घंटा कितने मिनट होते हैं एक घंटे में होते हैं आपके साथ मिनट और एक मिनट में होते हैं साथ सकेंड अनुपाथ साथ सकेंड आप देखिए साथ से साथ कट गया यानि कितना अनुपाथ बचा साथ अनुपाथ एक यानि आपको आपसे नंबर भी सही हो जाएगा नेक्ट प्रेस्चिन के तरफ हम लोग बढ़ते हैं क्या करा कि बारावा क्वेश्चन करा पांच कर देंगे तो दो मेज का दाम हमें पताच लेगा हम लोग गुड़ा करेंगे कितना मिलेगा तीन सो साथ और यहीं आपका सही आंसर होगा आपको आपसे नंबर सही हो जाएगा नेक्ट वेश्चन के बात करते हैं कारक निल लतन की आयू 20 वर्स है और विकास की आयू साथ कितने वर्स में दुग न नहीं हो जाएगी हमान लेते हैं आपसन में कि यह 6 वर्स बात विकास की आयू से दुग न हो जाएगी दोनों में हम 6 जोड़ देते हैं ठीक है इधर वी 6 इदर वी छे यह देखिए 7-6-13 और 20-6-26 यह देखिए 13 का दो गुना है यह आपका आपसर नमबर भी सही हो जाएगए यह छे वर्सों में उसकी आयू दुग नहीं हो जाएगी Next question के बाद हम लोग करते हैं Question क्या करा कि नीचे दी गई स्रिंखला अच्छरोयों संख्याओं का अनुकुरम का प्रेयोग करती है गलत सयोजन पहचारिया जो देखिए D option है वो गलत है हम बताते हैं आपको क्यूं देखिए A लिखा है फिर 1 लिखा यानि A पहले स्थान पर आता है सी तीन पर आता है और यह आई है आई और नौ पर आता है लेकिन चौथा जो आपसर है यह चे देखिए छै पर नहीं आता है यह चाता आठ पर इसलिए गलत सयोजन है और इसलिए आपको आपसर सही हो जाएगा हम लोग बात करते हैं 16 वे question की और 15 वे question की पंदरभावा question देखे क्या करा कि नीचे दी के इस रिंखला अच्छरोयों संख्याओं का अनकरम का प्रयोग करती है गलत सयोजन को पहचानी है यानि कि जो तीन है कहीं ने कहीं एक प्रकास से एक नियाव को फालो करते है लेकिन एक है जो कि उसके नियाव को फालो नहीं क करता है तो देखे पहले option हम लोग देखे तो A का भी प्रीथ होता है Z, B का भी प्रीथ होता है Y, C का भी प्रीथ होता है X, देखे यू का भी प्रीथ होता है या, T का भी प्रीथ होता है G, D का भी प्रीथ होता है W, L का भी प्रीथ होता है O, B का भी प्रीथ होता है E, P का भ जाएगा सोल हमें क्वेश्चन देखे क्या कर रहा है कि एक कोई सीरीज दी गई है उसमें से जो खाली स्थान है वहाँ पर कौन सी संख्याएगा उसको हमें बताना है तो हम देखिए सिंपल्स क्या है एक का क्या है एक दो का क्यूब किया है आठ तीन का क्यूब किया है तो 27 और चार का हम लोग ठीक उसी प्रकार कीव करेंगे तो क्या मिलेगा चार चुक शोलाच और देखे पांच का कीव करेंगे तो एक सो परचीज यानि खाली स्थान पर क्या आएगा चार सथ इसलिए आपका आपसर नंबर सी सही हो जाएगा हम बात करते हैं 17 क्या करेंगे आवसत ग्याद करना है आवसत का फार्मूला क्या होता है कुल पदो का योग बटे कुल पदो की संख्या क्या हम लोग जोड़नाते हैं 12 13 15 27 28 इन लोग का हम लोग एड करते हैं 3 2 5 15 17 17 24 25 अत्म लगा दो एक दो तीन दूपां दूशाब दूशाब नौ यानि कितना है जोड़ने पर 95 कितना है एक दो दो तीन चार पांच यानि हम लोग पांस इसको भाग कर देंगे तो किलना हैगा बाच एक पांस नमा पैतालीस यानि इनका जो होगा वह उनईस होगा इसलिए आपको आपसर नमबर ये सही हो जाएगा हम लोग बात करते हैं 18 हमें क्वेशन की सेम क्वेशन है कि आउसत ग्यास कीजिए आउसत क्या है कुल पदो का योग बटे कुल पदो की संख्या तो आपको सिंपली क्या करना है इन सभी को जोड़ लेना है और कुल पदो की संख्या से भाग कर देना है आप लोग जोड़ लेते हैं 22 45 तंदरा 20 35 और तीरा लिस यह लोग को जोड़ते हैं पांदू साथ पांच बारह पांच सत्रती 20 20 आत्म लेगा दो चार दू छे एक साथ दूनों तिन बारह चासोला दू अठार कितने देखें पता हैं एक, दो, तीन, चार, पांच छे तो हम लोग छे से इसको डिवाइट कर देते हैं तो डिवाइट करेंगे तो क्या मिलेगा 30 मिलेगा यानि जो इनका आउसत होगा होगा 30 इसलिए आपको आपसों नमबर भी सही हो जाएगा नेक्स्ट के बात करते हैं हम ल पर पचास बटा सो एक, जीरो, दो, जीरो यह कट गया है यानि इसका आया पंदरा ठीक और सब 20 काम लोग 10 परसंद निकाल लेते हैं कितना होगा यह कटा दो सुन यानि यहां पाया दो इन दोनों को आट कर देना यानि 15, 2, 17 और यही आपका आंसर हो जाएगा यानि आपक परमास का नियम जानते होंगे, यह इसी नियम से साल्व होगा और कुसी तरी स्करेंगे तो आपका अंसर गलत आएगा, देगे हम लोग पहले 20 भागे दो है था हम लोग पहले डिवाइट कर ले थे कितना है 10, 2, 3, 4, अब गुणा करेंगे 30, 4, यानि आपका कितना अंसर आ क्या अर्थ है, तो यह सिंपल साइस चीने का अर्थ है कि यहाँ पर वाहन खड़ा करना मना है, यह आपका अपसर नमबर यह सही हो जाएगा, हम लोग बात करते हैं, 22 क्वेशन की, वह बाइस क्वेशन करा है, वह नदी कौन सी है, जिसका उद्गम भारत में नहीं है, तो हम लोग बात करते हैं, अगले क्वेशन की, महराष्ट सब्द का अर्थ क्या है, तो इसका अर्थ होता है महादेश, और यह आपका अपसर नमबर यह में दिया है, इसलिए आपसर नमबर यह सही हो जाएगा, हम लोग बात करते हैं, 24 क्वेशन की, 24 क्वेशन क्या रहे है कि महराष्ट राजी की सीमा के साथ कौन सा सागर लगा हुआ है यानि जो महराष्ट का सीमा है उसके साथ कौन सी सागर लगी हुई है तो इसका सही आंसर हो जाएगा अरब सागर तो अरब सागर यह आपका आपसर नंबर बी में है इसलिए आपका अपसल नमबर भी सही हो जाएगा नेक्ट प्रेशन के बात करते हैं आप पूछ रहा है कि महराष्ट की स्थापना कब होई थी तो इसकी स्थापना होई थी एक माई इसलिए आपका अपसल नमबर भी सही हो जाएगा यानि कि एक माई 1960 को महराष्ट की स्थापना होई थी आपको बात करते हैं 27 प्रेशन के पूछ रहा कि ताज महल कहां इस्थी थी तो यह ताज महल आपका आगरा यूपी में इस्थी थी थी उत्तर प्रदेश में इसलिए आ हम लोग बात करते हैं 28 प्रेशन की तो पूछ रहा कि पल्ली आंदोलन किस राज से संबंदीत है तो यह आपका तमिल नाडू राज से संबंदीत है इसलिए आपका आपसल नमबर भी सही हो जाएगा महराष्ट का राजविच्ष क्या है तो आपका महराष्ट का राजविच्ष आप है इसलिए जो कि आपसल नममर डी में दिया है इसलिए आपका आपसल नममर डी सही हो जाएगा हम लोग बात करते हैं कि भारत की बित्ती राजधानी कौन सी है तो हम सभी को पताएं कि भारत की बित्ती राजधानी क्या है मुंबई है तो इसलिए आपको आपसर नंबर क्या हो जाएगा यह सही हो जाएगा नेक्स्ट क्या हम लोग बात करते हैं पीश्व का सबसे बड़ा द्वी कौन सा है तो ग्रेन लेंड को पीश्व का सबसे बड़ा द्वी माना जाता है इसलिए आपको आपसो नमबर भी सही हो जाएगा Next question के हम लोग बात करते हैं Question repeat हो गया है भारत की बित्ती राज़धानी कोन सी है तो वो आपके मुंबई है और यह आपका सही answer है Next question के हम लोग बात करते है प्रकास अंसलेशल की क्रिया में प्रकास उर्जा किसमें बदलती है तो प्रकास उर्जा आपके रासानिक उर्जा में बदल जाती है किसम बदल जाती है रासानिक उर्जा में इसलिए आपका आपसा नमबर भी सही हो जाएगा next question के हम लोग बात करते हैं वसा में घुलन सिल बीटामिन कौन सा नहीं है तो जो आपका ये option number D है, यानि vitamin B and C, ये किसमें खुलता है, ये खुलता है आपका जल में, आज जो आपका vitamin K, E, D, A है, ये किसमें खुलता है, तो ये खुलता है आपका वसा में, तो इसको कैसे आद कर सकते हैं, कीडा, कीडा किसमें खुलता है, वसा में, और B और C किसमें बोलता है जल में इसलिए आपका आपसर नमबर टी और शी हमिए का लाता है ते यह कहणा रहिख सार्वाजनिक दाता इसलिए आपका आपका आपसर आपसर नमबर एक सही हो जाएगा नेक्स्ट के हम लोग बात करते हैं मानों सरीर का रक्त बैंक कहलाता है तो यह आपका प्लिया जो है यह मानों सरीर का रक्त बैंक कहलाता है और इसलिए आपका आपसर नमबर एक सही हो जाएगा next question के हम लोग बात करते हैं क्या है किसकी कमी से रिकेटस रोग होता है तो आपका यह आप simple साथ vitamin D की कमी से रिकेटस रोग होता और इसा हम लोग सूखा रोग के विसी नाम से जानते हैं इसलिए इसका आपसर नमबर यह सही हो जाएगा vitamin D जो सूखा रोग के भी लियजी जिम्यदार है ठीक है next question के हम लोग बात करते हैं रक्त क्या है रक्त क्या है तो रक्त की जो प्रकृती होती है वो होती है छारी तो इसका आपसर नमबर जो है P सही हो जाएगा यानि कैसा है कैसा है तो वह है छारी प्रक्रती वाला next question के बात करते हैं question है चालीज बिटामी सब्द का जनक कौन है तो यह आपके है कासमीर फंक जी है यह बिटामी सब्द के जनक है यह आपका आपसर नमबर दी सही हो जाएगा next question के बात करते है इसकरवी रोग next question के हो बात करते है पाउधे के किस भाग से हल्दी प्राप्थ की जाती है तो हल्दी जो है वो तना से प्राप्थ की जाती है यानि आपका आपसर नमबर सी सही हो जाता है अगर पुछे कि आलू क्या है तो यह क्या है एक प्रकार का तना ही है ठीक है next question के हम लोग बात करते हैं 43 नंबर की किस अंग के भीतर पित्ता से इस्तित है तो है आपका यक्रित अंग के अंदर पित्ता से इस्तित है और आपका सही answer हो जाएगा आपसर नंबर B next question के हम लोग बात करते हैं malaria में कौसा अंग प्रभाहित होता है तो जो malaria होता है वो platelets यानि प्रिया जो सबसे अधीक प्रभाहित होता है यानि आपका आपसर नंबर A सही हो जाएगा इसमें कहता है platelets की संख्या गिरी जाती है next question है vitamin C का सबसे उत्तम सुरूत क्या है तो इसक कमीश कौन सा रोग होता है इसकी कमीश होता है इसकर भी जिसमें क्या होते हैं आपके भाहाने नेक्स और बात करते हैं 46 number की कौन सा भोजन तुरन्त सक्तित करता है तो इस तत्तो की कमी से घेंगा होता है तो आयोटीन की कमी से घेंगा रोग होता है जिसे मोग ग्वायटर के नाम से भी जानते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के हम लोग बात कर गया है अरतालिस नमबर की मानों सरीर की सबसे छोटी हड़ी कौन सी है तो है इस्टेप यानि आपसे नमबर सी होगा यह कहां पाजाती है तो यह कान में पाई जाती है ठीक है जानेक्त करां बात करें लोग ओंच आस नमबर निमोनीया रोखसरी की संग को प्रभाइद करता है तuhan के आपके Fray प्रभाइद कछ Kabul इन इक रेड ब्लट सेल्स की बात करना है RBC ये इसका जो होता है duration याट G1 का lifetime इसका होता है 120 दिन इसका कैसे याद करें कि R को कैसे लिखा 12 और 120 दिन आसा करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा अब वीडियो पसंदा है तो वीडियो क्या करना है लाइक करना है और अपने दोस्तों के साथ सेयर करना है ताकि जो एकजाम दे रहे हो उनकी प्रैक्टिस अच्छे तरीके सोचा है और वे अपने एकजाम में अच्छे इसको कर पाएं वीडियो देखने के लिए धन्यवाद झाल